और चलिए अब अगली खबर आपको मध्य प्रदेश से बताते हैं, जहां पर जबलपुर में ट्रेन डीरेल की बड़ी साजिश नाकाम हो गई है। ट्रेन को पटरी से डीरेल के लिए ट्रैक पर लोहे के रॉड बिछाए गए हैं। गनीमत रही कि इस दौरान ट्रैक से कोई ट्रेन नहीं गुजरी, नहीं तो एक बहुत बड़ा हादसा हो सकता था। गायत्री।
और इसी पर ये रिपोर्ट आपको दिखाते हैं।
मध्य प्रदेश में ट्रेन डिरेल करने की बड़ी साजिश रची गई। ट्रेन को बेपटरी कर बड़े हादसे की साजिश का खुलासा हुआ है। हादसे को अंजाम देने की कोशिश जबलपुर और नागपुर डिवीजन के बीच स्थित कछपुरा स्टेशन के पास हुई। कछपुरा स्टेशन के पास पैसेंजर ट्रेन को पटरी से उतारने की साजिश रची गई। रेलवे ट्रैक पर 15 फीट लंबे 3 लोहे के रॉड रखे गए थे। पैसेंजर गाड़ी का इंजन लोहे की रॉड से टकरा गया था। गनीमत रही कि ट्रेन की रफ्तार धीमी थी, बड़ा हादसा टल गया। अगर ट्रेन डिरेल हुई होती तो बड़ा नुकसान हो सकता था। पैसेंजर ट्रेन नैनपुर से जबलपुर की ओर जा रही थी। रविवार को नैनपुर जबलपुर पैसेंजर ट्रेन को डिरेल करने की साजिश नाकाम हो गई। ट्रेन के सामने 15 फीट के 3 लोहे के सरिये ट्रैक पर रखे हुए थे। हालांकि ट्रेन की स्पीड काफी कम थी, जिसकी वजह से बेपटरी होने जैसी दुर्घटना नहीं हुई। करीब 15 फीट लंबी 3 लोहे की छड़ों को जांच के लिए सुरक्षित रख लिया गया है। सूचना मिलते ही मौके पर रेलवे अधिकारी और आरपीएफ के अफसर पहुंचे थे। मामले में आरपीएफ ने केस दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। आरपीएफ जबलपुर और आरपीएफ एसईसीआर जांच पड़ताल में जुट गई है। जांच टीमें पता लगाएंगी कि लोहे की रॉड किसने और किस उद्देश्य से पटरी पर रखी थी।
कछपुरा स्टेशन के समक्ष SECR के ज्यूरिसडिक्शन में लोहे की रॉड जो कि ट्रैक पर पड़ी हुई थी, उससे इंजन के टकराने की घटना सामने आई। इस घटना के उपरांत आरपीएफ जबलपुर द्वारा त्वरित कार्यवाही करते हुए वो इस घटना को संज्ञान में लिया गया एवं इस घटना की किस किसके द्वारा यह रॉड रखी गई थी, किस इंटेंशन से रखी गई थी, इसकी जांच आरपीएफ जबलपुर एवं RPF South East Central Railway द्वारा की जा रही है।
कुछ दिनों पहले कानपुर से भी ऐसी ही तस्वीरें देखने को मिली थी। कानपुर में शनिवार यानी 17 अगस्त की रात पटना से अहमदाबाद जा रही साबरमती एक्सप्रेस को डिरेल करने की साजिश की गई थी। साबरमती एक्सप्रेस के नीचे करीब 2:30 बजे गोविंदपुरी और भीमसेन स्टेशन के बीच रेलवे की ही पटरी का टुकड़ा रख दिया गया था। पटरी का यह टुकड़ा करीब 3 फीट लंबा था, जिसकी वजह से इंजन ही पटरी से उतर गई थी। रेल की पटरी से टक्कर लगते ही तेज धमाका हुआ था, जिसके बाद ड्राइवर ने इमरजेंसी ब्रेक लगा दिए थे। 20 डिब्बे भी पटरी से उतर गए थे। हादसे की जानकारी मिलते ही आईबी ने जांच शुरू कर दी थी, तो एटीएस भी मामले की जांच कर रही है।
ठीक इसी तर्ज पर एक दिन बाद मध्य प्रदेश में भी ऐसी ही साजिश रची गई, जिसमें ट्रेन के सामने 15 फीट की 3 छड़ें रखी हुई मिली। अब सवाल है कि क्या किसी सोची समझी प्लानिंग के साथ डिरेल करने की साजिश रची जा रही है? यात्रियों की सुरक्षा और जान के साथ कौन खिलवाड़ कर रहा है? कौन है वो लोग जो मासूमों की जिंदगी के साथ खेल रहे हैं? बार बार ट्रेनों का पटरी से उतरना किसी बड़ी साजिश का तो हिस्सा नहीं। इन सब सवालों के जवाब जांच के बाद ही पता चलेंगे। Bureau report, Republic Bharat.
के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है और अब बात करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर की। और ये बड़ी खबर बांग्लादेश से आ रही है, जहां पर ठाकुर गांव में दरअसल एक बार फिर से हिंदुओं को टारगेट किया गया, उनके घरों को आग के हवाले कर दिया गया कट्टरपंथियों की तरफ से। तो लगातार हिंसा प्रियंका वहां पर हिंदुओं के खिलाफ जारी है।
बिल्कुल ये हिंसा बढ़ती जा रही है, ये बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं और ऐसे में इस हिंसा को कंट्रोल करना एक बड़ी चुनौती है। ऐसे में आपको बता दें वहां पर जितने अल्पसंख्यक हैं जो कि हिंदुओं की कैटेगरी में आते हैं, उनको परेशान किया जा रहा है, प्रताड़ित किया जा रहा है, इंसाफ की मांग कर रहे हैं। उनके धार्मिक चिन्हों को आपको बता दें उस पर प्रतीकों पर हमले किए जा रहे हैं। बांग्लादेश में शेख हसीना के तख्ता पलट के बाद जो हालात बेकाबू हुए हैं वो दोबारा पटरी पर नहीं लौट सके। हिंदुओं और उनके धार्मिक प्रतीकों पर हमले जारी हैं।
পরবর্তীতে অন্যান্য
बांग्लादेश की तत्काल सरकार हिंदुओं को सुरक्षा देने में नाकाम साबित हो रही है। कैसे सुरक्षा मिलेगी हिंदुओं को बांग्लादेश में? आखिर हिंदुओं पर इतना प्रहार क्यों किया जा रहा है, उनको परेशान क्यों किया जा रहा है? जो वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है वो वाकई किसी को भी बेचैन कर सकती है, विचलित कर सकती है। आप देखिए कैसे यहाँ पर आग के हवाले वो धार्मिक स्थल भी किए गए हैं जहां पर हिंदुओं की आस्था जुड़ी हुई थी, उनके धार्मिक प्रतीकों को भी आग लगा दिया गया। ये आप देखिए बांग्लादेश के ठाकुर गांव में हिंसा हुई है, जिसका जिक्र अब से कुछ देर पहले गायत्री कर रही थी और गायत्री 19 अगस्त 2024 का पूरा मामला है।
কিন্তু পরবর্তীতে অন্যান্য হলগুলোতে যখন রেট করা হয়, মানে তাদের হিসেবে রেট আর কি, তখন আর লাইভ করা হয় না। কথা হচ্ছে কেন লাইভ করা হবে না তখন?
बिल्कुल, तो ये तस्वीरें आप देखिए और ठाकुर गांव में किस तरीके से जो छात्रावास है उसको भी आग के हवाले किया गया। ये अब तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं क्योंकि वहां जो हिंदू घर हैं ठाकुर गांव में, वहां पर उन घरों को टारगेट किया गया है। मतलब जब से तख्ता पलट हुआ है तभी से लगातार हिंदुओं के खिलाफ वहां पर अत्याचार का जो दौर है वो जारी है। कहीं हिंदुओं पर नौकरी से रिजाइन करने का दबाव बनाया जा रहा है, कहीं हिंदू जिस छात्रावास में रह रहे हैं, जिस कॉलेज में पढ़ाई कर रहे हैं, उन छात्रावास को, उन कॉलेजेस को भी टारगेट किया जा रहा है, तो वहीं हिंदुओं के घरों को आग के हवाले किया जा रहा है। ये हालात हिंदुओं को लेकर वहां बांग्लादेश में बनते हुए नजर आ रहे हैं।
কিন্তু পরবর্তীতে অন্যান্য হলগুলোতে যখন রেট করা হয়,
अब ये तीन तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं। मंदिर में भी जबरदस्त तोड़फोड़ की तस्वीरें निकलकर सामने आ रही है। अब तक कई मंदिरों को टारगेट किया जा चुका है, भगवान की मूर्तियों को तोड़ा जा रहा है। हिंदुओं के खिलाफ कट्टरपंथी लगातार अत्याचार कर रहे हैं, बेलगाम कट्टरपंथी हिंदुओं के घरों को आग के हवाले कर रहे हैं, मंदिरों को तोड़ रहे हैं, भगवान की मूर्तियों को तोड़ रहे हैं। और इस सब के बीच जो मौजूदा सरकार है वो हिंदुओं को सुरक्षा देने में नाकाम साबित हो रही है।
রেট আর কি, তখন আর লাইভ করা হয়।
बांग्लादेश सरकार के दावे ध्वस्त, नहीं थम रहा अल्पसंख्यकों पर अत्याचार, नौकरी से लेकर जायदाद पर खतरा बरकरार। बांग्लादेश के कार्यकारी प्रधानमंत्री यूनुस के उन दावों की पोल खुल रही है जिसमें वो वहां पर अल्पसंख्यकों की सुरक्षा की बात कर रहे थे। बांग्लादेश में हिंदुओं पर अत्याचार जारी है। इसी क्रम में एक ऐसा ही वाकया बांग्लादेश के कुश्तिया जिले से सामने आया, जहां कट्टरपंथियों की भीड़ ने एक हिंदू मंदिर पर हमला बोल दिया। उग्र भीड़ ने न सिर्फ हिंदू मंदिर को तोड़ा, बल्कि भीड़ ने मंदिर के अंदर रखी प्रतिमा को भी खंडित करने का प्रयास किया। यहाँ ये जानना अहम है कि आखिर कौन सी ऐसी वजह है जिसके चलते अचानक शांत पड़े बांग्लादेश में हिंदू अल्पसंख्यकों को निशाना बनाया जाने लगा। इसके पीछे सबसे बड़ी वजह वहां के राजनीतिक हालात है, जहां मुस्लिम कट्टरपंथियों की सत्ता में दखल सबसे बड़ी वजह मानी जाती है। जमात इस्लामी हिंदुओं को निशाना बनाता है। हिंदुओं की जमीन पर कब्जा करना इसके पीछे मकसद है और मुस्लिम वोटर्स को बांग्लादेश सरकार ने छूट दी है। राजनीतिक पार्टियां ध्रुवीकरण करवाती है। हालांकि बांग्लादेश में हिंदुओं पर हमले कोई नई बात तो नहीं है, पहले भी हिंदुओं पर हमले होते रहे हैं, लेकिन शेख हसीना के तख्ता पलट के बाद से ऐसे बिगड़े हैं हालात कि सुधरने का अब नाम नहीं ले रहे। आए दिन किसी न किसी हिंदू मंदिर पर हमले हो रहे हैं। बीते दिन कट्टरपंथियों की भीड़ ने न सिर्फ ढाका कॉलेज पर हमला किया, बल्कि अंदर बने मंदिर को भी नुकसान पहुंचाया। लेकिन बांग्लादेश में अल्पसंख्यकों की कोई सुनने वाला नहीं है। अंतरिम सरकार मूकदर्शक बनी हुई है। ना तो मुकदमा दायर किए जा रहे हैं और ना ही कोई कार्रवाई की जा रही है, जिसके पीछे बांग्लादेश घटती हिंदुओं की आबादी है। बांग्लादेश में हिंदू आबादी 7.9 लाख प्रतिशत, ढाका में 24 लाख, रंगपुर में 20 लाख, खुलना की बात करें तो 20 लाख है, सिलहट में 13 लाख तो चटगांव में 20 लाख। 7 जनवरी 2024 को बांग्लादेश में हुए आम चुनावों में वहां रहने वाले अल्पसंख्यक समुदाय ने प्रधानमंत्री शेख हसीना की पार्टी अवामी लीग को वोट किया था ताकि वो सुरक्षित और शांति से रह सके। लेकिन शेख हसीना के तख्ता पलट के बाद से हालात लगातार बेकाबू होते जा रहे हैं। इन मामलों में कार्रवाई न होने और आरोपियों को सजा नहीं मिलने के चलते कई कट्टरपंथी संगठनों के हौसले बढ़ रहे हैं। यूरो सरकार अगर जल्द ही कोई बड़ा फैसला नहीं लेती तो आने वाले समय में हालात और ज्यादा भयावह हो सकते हैं। Bureau report, Republic Bharat.